Hello students, welcome to my channel Mini School. Today I will teach you class 3rd English Unit 6, chapter The Story of the Road. So children, आज हम पढ़ेंगे chapter The Story of the Road. Road की कहानी, आप पिच्चर में देख सकते हैं, यह है road. तो आज के इस chapter में हम इस road के बारे में पढ़ेंगे. It is early morning, the road is asleep, everything is quiet. सुबह का समय है, road, सोई भी है, everything is quiet, सब कुछ शान्त है. Quiet means शान्त. तो सुबह सुबह का समय है, जो road है, वो सोई भी है, और सब कुछ, क्या है, चारतरब बिलकुल, शान्ती है. But listen, पर सुनो, the birds are calling softly. Softly होता है, मधुर आवाज में, या फिर धीरे से. जो words है, चिडिया है, वो धीरे से बोल रही है, चिर्प, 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 सेजदा स्पैरोज, जो स्पैरोज होते हैं, गोरेया, वो क्या कर रहे है, चिर्प, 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 चिर्प में स्पैरोज हैं, तो जो स्पैरोज हैं, वो स्पैरोज हैं, वो स्प रहा है, here is someone else now, अब यहाँ पर कोई और भी है, tringaling, tringaling, it is the newspaper vendor, तो क्या होता है, tringaling, tringaling की आवाज आती है, और यह कौन होता है, न्यूजपेपर बेचने वाला vendor होता है, होकर, जो की vegetables, fruits बेचने वाले को vendor कहा जाता है, तो यहाँ पर यह newspaper बेचने वाला भी आ जाता है, अभी तक crow और gorria यहाँ पर आवाज कर रही थी, तो अभी अभी क्या होता है, यहाँ पर एक newspaper बेचने वाला भी आ जाता है, और यह इसकी cycle से भी कैसी आवाज आती है, ट्रिंगलेंग, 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 ट्रिंगलेंग काव काव करके चो क्रो होता है वो भी क्या कहता है जागो साइकल वाला और स्पैरोज और चो कववा होता है वो सब क्या कहते है जागो किस से कह रहे हैं जागो रोट से अब यहाँ कौन आ रहा है यह सबजी वाला है पीज, कॉलिफलास, कैवजेज, सेज दे वेजिटेवल, वेंडर तो जो सबजी बेशने वाला है वो पीज, पीज होते हैं मटर, कॉलिफलार, फूल गोबी और कैवेज, बंद गोबी होती है तो अपनी सबजियों के जो सबजियां लाया होता है उनके नाम लेता है आप पिच्चर में देख सकते हैं ये है वेजिटेवल वेंडर और काट में बहुत सारी वेजिटेवल्स लेके आया है तो ये वेजिटेवल बेशता है तो आवाज करके वेजिटेवल्स के नाम लेता है पटेटोज, कुकमबस, रेडिशेज, कैरट्स, काव सेज़द, क्रो, विक अप, चिर्प चिर्प सेज़द, स्पैरोज तो इस तरीके से जो वेजिटेवल बीचने वाला है वो पटेटोज, कुकमबस, रेडिशेज और कैरट्स सबके नाम लेता है और जो crow है वो cow cow करके road को जगा रही है जगा रहा है और चिप चिप करके sparrow's road को जगा रही है Tramp, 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 Chatter, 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 Who are these? तभी क्या होती है? Tramp, Tramp, Tramp और Chatter, Chatter बातचीत की आवाज आती है Who are these? ये कौन है? They are children going to school ये स्कूल बच्चे स्कूल जा रहे है Chatter, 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 Talk the School Children तो जो बच्चे है उस स्कूल जा रहे है और बातचीत करते हुए जा रहे है Tramp, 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 Go their Shoes और जो उनकी सूज है उनकी जूतों से टक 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 की आवाज आ रही है Peas, Carrots, Cavages, Calls the Vegetable Wander तो जो सब्ची बेशने वाला है वो सब्चियों के नाम ले रहा है चिर्फ, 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 सेजदे स्पैरोज और जो स्पैरोज हैं वो भी अपनी आवाज में चह चहा रही है तो जो कववा है वो भी काव काव की आवाज कर रहा है तो ये सारे लोग क्या कर रहे हैं अपने अपने तरीके से रोट को जगा रहे हैं तो रोट ने पूछा विक जाओ मैं अल्रेडी जाग चुकी हूँ तो जब सभी अपनी अवाज में रोट को जगा रहे होते हैं तो रोट ने कहा जाग जाओ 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 तुम सभी जाग जाओ कह रहे हो तुम देखनी सकते हैं मैं तो पहले से ही जाग चुकी हूँ तो इस चैप्टर को लिखा है पॉली सेन गुपता ने तो चिल्डन आज की इस चैप्टर में हमने देखा कि जब सुबह सुबह का समय होता है तो जब सारे लोग आते हैं रोड में तो तब तक रोड क्या रहती है बिल्कुल शांत रहती है और जब सब लोग आते हैं तो रोड भी जाग जाती है और रात भर रोड जब उसके उपर कोई भी नहीं चल रहते है और जो बड्स हैं वो सोई रहते हैं तो उस समय रोड बिल्कुल शांत होती है रोड शोई रहती है और जैसे ही सुबह का समय होता है और सभी रोड में आते हैं तो रोड भी जाब जाती है अब हम new words पढ़ेंगे So children, आज की इस चेप्टर में हमने The Story of the Road चेप्टर को explain किया Next वीडियो में हम इस चेप्टर के word meanings, question answers and book excise करेंगे I hope यह वीडियो आपके लिए useful होगी अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो please like, share और subscribe करें Thank you